तो प्यारे बच्चों, हमारे पाठ का नाम है वार्तालापः। जब हम बात करते हैं वार्तालाप की, जिसे हम संभाषण कहते हैं या संवाद भी कहा जाता है, जैसे संस्कृत के विषय में कहा जाता रहा है कि ये प्राचीन काल की भाषा रही है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। संस्कृत का व्यवहार आज भी किया जाता है। किस तरह से संस्कृत में संभाषण किया जा सकता है, इस पाठ के माध्यम से हम जानेंगे। तो यहाँ हम इस पाठ में अलग-अलग स्थितियों में किस तरह से संवाद या वार्तालाप किया जाता है, इसके विषय में अध्ययन करेंगे। तो जिन स्थितियों के बारे में हम अध्ययन करने जा रहे हैं वे स्थितियां हैं मित्रस्य परिचयः, जिस तरह से मित्रों के बीच में किस तरह से आपस में संवाद किया जाता है। तो संवाद का एक बढ़िया तरीका होता है, माध्यम होता है कि हम परिचय पूछते हैं। यदि हम किसी को अपना परिचय, किसी का परिचय हम जानना चाहें तो सबसे पहले हमें अपना परिचय देना होता है। तो आप अपना परिचय पहले दीजिए, फिर सामने वाला का परिचय पूछिए। तो अपना परिचय कैसे देंगे और सामने वाले से कैसे परिचय उनका प्राप्त करेंगे और इस तरह से किस तरह से हमारा वार्तालाप आगे बढ़ता है, ये हम देख पाएंगे मित्र से परिचय के माध्यम से। इसके पश्चात हम आगे देखेंगे, आप सभी जानते हैं, आप सभी कक्षा दसवीं में पढ़ रहे हैं और कक्षा दसवीं में जब विभिन्न अलग-अलग छात्रों से आप मिलते हैं तो किस तरह से अलग-अलग छात्रों से या अपने मित्रों से आप बात करते हैं, इसको हम संस्कृत में किस तरह से रूपांतरण कर सकते हैं या कहें कि संस्कृत में किस तरह से कक्षा में बच्चों के बीच में वार्तालाप किया जा सकता है, इसका अध्ययन हम कक्षा, कक्षायाम छात्राणाम संभाषणम इसके अंतर्गत देखेंगे। इसके पश्चात जब हम कक्षा की बात करते हैं तो कक्षा में एक गुरु होता है और शिष्य होते हैं। गुरु और शिष्यों के मध्य किस तरह से संवाद किया जाता है विभिन्न विषयों को लेकर, इसके विषय में हम जानकारियां प्राप्त करेंगे गुरु शिष्योः संवाद के अंतर्गत। अर्थात यहाँ गुरु और शिष्य के बीच जिस तरह का संवाद होता है, जिस तरह का वार्तालाप होता है, उसका एक सुंदर नमूना हम यहाँ गुरु शिष्योः संवाद के अंतर्गत देखेंगे। केवल संस्कृत का व्यवहार कक्षा शिक्षण में ही नहीं होता है, अपितु सामान्य जीवन में भी होता है। विद्यालय से बाहर भी आप जाएंगे तब भी आप संस्कृत में बात कर सकते हैं। किस तरह से और कहाँ बात कर सकते हैं? जैसे आप घूमते हुए किसी उद्यान में जाते हैं, उद्यान में अपने मित्रों के साथ टहल रहे हैं और टहलते हुए आप अपने मित्र से किस तरह से बात करेंगे, तो उद्यान में आप जिन चीज़ों को देखते हैं उसके विषय में अब या तो आप जानते हैं तो अपने मित्र को बताएंगे या मित्र से अपनी जिज्ञासा शांत करेंगे। मित्र को पूछेंगे कि हाँ, यह जो दिखाई दे रहा है यह कैसे दिखाई दे रहा है, इसको हम संस्कृत में किस तरह से आपस में वार्तालाप के माध्यम से जान सकते हैं, देख सकते हैं, ये हमको दिखाई देगा उद्याने वार्तालापः इस अंश के अंतर्गत। इस अंश में दो मित्र जो हैं आपस में किस तरह से उद्यान में भ्रमण करते हुए, टहलते हुए संस्कृत में आपस में वार्तालाप करते हैं, इसका एक सुंदर नमूना हमें उद्याने वार्तालापः में दिखाई देगा। प्यारे छात्रों, हमारे जीवन में पर्यावरण का विशेष महत्व है। जब हम बात करते हैं वार्तालाप की, तो वार्तालाप, और हम बात कर रहे हैं संस्कृत में वार्तालाप की, तो संस्कृत में जब वार्तालाप कर रहे हैं तो कैसे, किन स्थितियों में हम वार्तालाप कर सकते हैं। हम पर्यावरण सुरक्षा की बात करते हैं, पर्यावरण संचेतना की बात करते हैं, तो पर्यावरण के विषय में किस तरह से एक सुंदर संवाद स्थापित किया जा सकता है संस्कृत में, इसका एक सुंदर नमूना हम देख पाएंगे पर्यावरणस्य रक्षणम के अंतर्गत। यहाँ दो मित्र जो हैं आपस में पर्यावरण की रक्षा के विषय में आपस में संवाद करते हुए, वार्तालाप करते हुए हमें यहाँ दिखाई देंगे। जब हम खेलते हैं तो खेल में भी जीवन, खेल जो है जीवन का एक अहम हिस्सा है, पड़ाव है। हम सब खेलते ही हैं, आप जानते हैं, अपने मित्रों के साथ आप खेलते हैं, तो खेल खेल में किस तरह से संस्कृत का व्यवहार किया जा सकता है, इसको आप देख पाएंगे क्रीड़ा विषयीय संभाषणम में। अर्थात संस्कृत में हम बात करेंगे और खेल के विषय में बात करेंगे। माने कहने का तात्पर्य यह है कि वार्तालाप जो है ये अलग-अलग विषयों पर हो सकता है। हम पर्यावरण की बात कर सकते हैं, हम खेल के बारे में बात कर सकते हैं अपने मित्रों के साथ। इस तरह से वार्तालाप क्या है, संवाद क्या है, इस संस्कृत में कैसे किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें हम इस पाठ में सीखेंगे। आगे हम देखते हैं, जब हम अपने घर में रहते हैं, घर के विभिन्न सदस्यों के साथ जब बात करते हैं, तो क्या यह वार्तालाप भी संस्कृत में किया जा सकता है? हाँ, अवश्य किया जा सकता है। इस पाठ में हम यह भी देखेंगे माता पुत्रयोः संभाषणम, अर्थात माता और पुत्र के बीच में किस तरह से आपस में संभाषण होता है, वार्तालाप होता है, किया जा, किया जा सकता है, ये हम इस अध्याय में देखेंगे। इसी तरह से जब हम कहीं घूम रहे हों, चाहे गांव में घूम रहे हों, नगर में घूम रहे हों, किसी बगीचे में घूम रहे हों, वहाँ भी हम अपने मित्रों के साथ में बातचीत कर सकते हैं। तो इन भ्रमण करते हुए जो बातचीत किया जाता है, वार्तालाप किया जाता है, इसका एक सुंदर नमूना या एक सुंदर उदाहरण यहाँ हम नगर भ्रमणम के अंतर्गत करेंगे। तो यहाँ आप देखेंगे कि किस तरह से दो व्यक्ति जो है आपस में नगर भ्रमण करते हुए विभिन्न चीज़ों को देखते हुए आपस में बात करते हैं। तो बात करने के लिए हम विभिन्न चीज़ों को जब देखते हैं तो उसके विषय में अपनी जिज्ञासा प्रकट करते हैं या किसी चीज़ को हम किसी को बताते हैं। तो इस तरह के दो मित्र जो हैं आपस में नगर का भ्रमण करते हुए आपस में वार्तालाप करते हैं, ये हम देख पाएंगे नगर भ्रमणम में। इसी तरह से स्वास्थ्य जो है हमारे जीवन का अहम हिस्सा है।
स्वास्थ्य की जब बात करते हैं तो कभी-कभी स्वास्थ्य जो है खराब हो जाता है, अर्थात हम जो है रोगी हो जाते हैं। और रोगी हो जाने पर निश्चित रूप से हमें चिकित्सक या वैद्य के पास जाना होता है। जब हम वैद्य के पास जाएंगे तब वैद्य से हम किस तरह से वार्तालाप कर सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं, अपनी पीड़ा बता सकते हैं। वैद्य जो है किस तरह से हमारी पीड़ा का, हमारे रोग का निदान कैसे करेंगे या उसके लिए क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, इसके बारे में जो बताते हैं ये वैद्य रोगी संभाषण के अंतर्गत आता है। तो हम इस पाठ में इन चीज़ों को भी वैद्य रोगी के बीच में किस तरह संभाषण किया जा रहा है, वार्तालाप किया जा रहा है, इसका एक नमूना देखेंगे। जब हम बात करते हैं संस्कृत की तो संस्कृत में कहा जाता है कि संस्कृत जो है व्याकरण निष्ठ भाषा है। लेकिन जब हम बात करते हैं संभाषण की तो संभाषण में व्याकरण की उतनी आवश्यकता नहीं पड़ती है। जिस तरह से एक छोटा शिशु जब अपने घर में परिवार में बात करता है, माता से बात करता है, तब वो व्याकरण के विषय में बिल्कुल नहीं जानता है। लेकिन जिस भी भाषा में वो बात करता है, बात करने के लिए, भाषा के लिए व्याकरण की आवश्यकता नहीं होती है। हाँ, लेकिन जब संस्कृत की बात करें और इसको जब हम परिनिष्ठित भाषा की कहते हैं, एक अच्छे संवाद की बात करें, तब इसमें व्याकरण की आवश्यकता अनुभव होती है। तो किस तरह से संस्कृत में व्याकरण का स्थान है, इसके विषय में हम संस्कृत व्याकरण विषये वार्तालापः के अंतर्गत इसका अध्ययन करेंगे। तो इस तरह से हम वार्तालापः पाठ में विभिन्न स्थितियों में, चाहे मित्र का परिचय हो, चाहे कक्षा में परिचय की बात हो, चाहे गुरु शिष्य के संवाद की बात हो, उद्यान में वार्तालाप की बात हो, पर्यावरण रक्षण की बात हो, क्रीड़ा के विषय में बात हो, माता पुत्र के बीच में संभाषण की बात हो, या नगर भ्रमण करते हुए अपने मित्रों के साथ बात हो, वैद्य रोगी के साथ संभाषण हो, या हम संस्कृत में व्याकरण के विषय में बात करें या किसी अन्य विषय में बात करें, तो इस पाठ में हम इन सभी के माध्यम से हम समाज में किस तरह से विभिन्न लोगों के साथ एक सार्थक वार्तालाप कर सकते हैं, ये सीखेंगे, जानेंगे। तो इस तरह से, और यदि हम ऐसा कर पाते हैं तो निश्चित रूप से कक्षा दसवीं में रखा गया यह पाठ वार्तालापः, ये पढ़ना और समझना सार्थक होगा। प्यारे बच्चों, जब हम किसी से बात करते हैं तो केवल अपनी ही बातें नहीं कहते हैं, बात करते हुए हमको उनसे कुछ पूछना होता है। तो पूछने के लिए क्या करेंगे? जैसे हम कहते हैं तुम्हारा नाम क्या है, ये कहते हैं, तो क्या, ये क्या है, एक प्रश्नवाचक शब्द है। तो इसी तरह से जब हम संस्कृत में वार्तालाप की बात करते हैं तो इसमें भी कुछ प्रश्नवाचक जो शब्द होते हैं इनका प्रयोग किया जाता है। इसके लिए जैसे किम, किम जो शब्द है इसके रूप जो है आप सभी जानते हैं, तीनों लिंगों में इसके शब्द रूप चलते हैं। तो इनमें से जो बहुतायत में प्रयोग होने वाले शब्द हैं वे हैं जैसे किम, किम का प्रयोग करते हैं, क्या ये तात्पर्य होता है इसका। इसी तरह से हम जैसे कहते हैं कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो कहाँ के लिए कुत्र का प्रयोग किया जाता है। कुत्र जो ये अव्यय प्रयोग है, अव्यय शब्द है, और अव्यय वे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग कहीं भी किसी भी स्थिति में किया जाए, इनका स्वरूप नहीं बदलता है, वे शब्द अव्यय कहलाते हैं। तो हम बात कर रहे हैं प्रश्न सूचक शब्दों की। तो संस्कृत में जब वार्तालाप करते हैं तो किम, कुत्र, कथम, कुतः, किमर्थम, कदा, केन, कह जैसे प्रश्नवाचक शब्द जो हैं, इन सभी का प्रयोग वार्तालाप में सामान्य रूप से किया जाता है। इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि किम, किम जो शब्द है इसके जितने रूप हैं, तीनों रिंगों, लिंगों में जो रूप हैं, उन सभी रूपों का प्रयोग हम वार्तालाप में निश्चित रूप से करते ही हैं और इनका प्रयोग करने से ही हमारा वार्तालाप जो होता है वो आगे बढ़ता है। एक सार्थक वार्तालाप इन प्रश्नवाचक शब्दों के माध्यम से ही संभव हो पाता है। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने इस पाठ में देखा कि किस तरह से वार्तालाप किया जा सकता है, कहाँ कहाँ किन किन के बीच किया जा सकता है, किन किस तरह के शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है और किस तरह से हम अपने वार्तालाप को सार्थक बना सकते हैं, इसके विषय में महत्वपूर्ण जानकारियां हमने इस पाठ में प्राप्त किया। प्यारे बच्चों, वार्तालाप पाठ में विभिन्न व्यक्तियों के बीच में वार्तालाप दिया गया है। आइए हम दो मित्रों के बीच में किस तरह से वार्तालाप किया जाता है इसका एक जीवंत उदाहरण देखते हैं। तो दो मित्र हैं, सरोवर और विभव, वे किस तरह से आपस में वार्तालाप कर रहे हैं ये देखिए। मित्रस्य परिचयः। नमो नमः। भवतः किं नाम अस्ति?
मम नाम विभवः अस्ति।
किं भवतः प्रियविषयः?
संस्कृतम् इति मम प्रियविषयः।
भवान् कुत्र गच्छति?
अहं जगदलपुरं गच्छामि।
कथम्?
बस्तरस्य सौन्दर्यं द्रष्टुं गच्छामि।
बस्तरे बहूनि दर्शनीयानि स्थलानि सन्ति। किं दर्शनीयस्थलं द्रष्टुम् इच्छसि?
अहं तीरथगढ़प्रपातं द्रष्टुमिच्छामि। अहं तीरथगढ़प्रपातं द्रष्टुम् इच्छामि।
प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा दोनों मित्र सरोवर और विभव किस तरह से एक दूसरे का परिचय प्राप्त करते हुए बातचीत करते हैं। यही बातचीत है जो हम संवाद के नाम से जानते हैं। अभी आपने इस वार्तालाप को सुना जो सरोवर और विभव के मध्य हुआ। क्या आप इसका तात्पर्य समझते हैं? बिल्कुल समझते हैं। आइए मैं एक बार पुनः आपको बताता हूं। सरोवर ने विभव से पूछा, देखिए हम जब कभी भी किसी से परिचय प्राप्त करते हैं तो सबसे पहले हमें अभिवादन करना चाहिए। तो वैसा ही सरोवर ने किया। सबसे पहले क्या किया उन्होंने? सबसे पहले उन्होंने कहा नमो नमः।
फिर उन्होंने अपना परिचय दिया, भवतः नाम किम, अर्थात सबसे पहले उन्होंने नमस्कार किया, फिर अपने मित्र विभव से आपका क्या नाम है यह पूछा। अब सरोवर के द्वारा इस तरह से पूछे जाने पर विभव ने क्या किया? विभव वो अपना परिचय दिया, कहता है कि मम नाम विभवः अस्ति, मेरा नाम विभव है। यह विभव ने उत्तर दिया। फिर सरोवर कहता है, क्या कहता है कि किम भवतः प्रिय विषयः, तुम्हारा प्रिय विषय क्या है। देखिए, जब कोई प्रश्न करता है तो निश्चित रूप से उसका उत्तर हमें देना होता है। तो क्या सरोवर के द्वारा यह जो प्रश्न पूछा गया इसका उत्तर विभव ने दिया? हाँ, बिल्कुल दिया। क्या उत्तर दिया देखते हैं। संस्कृतम इति मम प्रिय विषयः, संस्कृत मेरा प्रिय विषय है, ये जवाब उत्तर विभव ने दिया। अर्थात हम जो विभिन्न विषयों को पढ़ते हैं उन विषयों में से प्रत्येक बच्चा का कोई ना कोई प्रिय विषय होता है। जिस तरह से मेरा प्रिय विषय संस्कृत है, उसी तरह से विभव भी कहता है कि मेरा प्रिय विषय संस्कृत है। हो सकता है आपका प्रिय विषय गणित हो, हो सकता है विज्ञान हो, या हो सकता है आप भी संस्कृत पढ़ने में रुचि रखते हों। तो विभव कहता है कि संस्कृतम इति मम प्रिय विषयः अस्ति, संस्कृत मेरा प्रिय विषय है। अब ये तो सामान्य बात हो गई। इसके बाद फिर हमारा वार्तालाप आगे बढ़ता है और सरोवर जो है कहता है भवान कुत्र गच्छति। देखिए, केवल नाम पूछ दिए इतने में हमारा काम चल गया, इतने में हम संस्कृत में वार्तालाप कर लिए, इतना पर्याप्त नहीं है। इसके आगे हमको कुछ और बात करना होता है। तो क्या बात करें? तो सरोवर कहता है कि भवान कुत्र गच्छति, आप कहाँ जा रहे हो। तो अब इस तरह से जब पूछ दिया गया कि कहाँ जा रहे हैं, तब उसका उत्तर भी निश्चित रूप से आएगा। तो विभव कहता है अहम जगदलपुरम गच्छामि, मैं जगदलपुर जा रहा हूँ। आप भी जगदलपुर गए होंगे, तो आप या जगदलपुर की बात नहीं है, आप कहीं भी जाते हैं, जैसे बाजार भी जाते हैं तो कोई पूछ दिया, आपके पिताजी पूछ दिए, आपका मित्र पूछ दिया कि आप कहाँ जा रहे हो, तो उत्तर देते हैं ना, बिल्कुल। तो इसी तरह से विभव ने भी उत्तर दिया, अहम जगदलपुरम गच्छामि, मैं जगदलपुर जा रहा हूँ। अब जैसे आप बाजार जा रहे हैं, ये आपने उत्तर दिया, तब कोई आपसे पूछता है कि क्यों जा रहे हो, तो वैसे ही सरोवर ने प्रश्न किया पुनः, कथम कैसे, किस कारण से जगदलपुर जा रहे हो, यह कहने का तात्पर्य था। फिर विभव कहता है बस्तरस्य सौंदर्यं द्रष्टुम गच्छामि। बस्तर के सौंदर्य को देखने के लिए जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, आप भी बस्तर गए होंगे, बस्तर के विषय में जानते हैं। बस्तर जो है प्राकृतिक दृश्यों से भरपूर, या कहें कि प्राकृतिक दृश्यों से संपन्न प्रदेश है, संपन्न क्षेत्र है। तो सरोवर कहता है, बस्तरे बहूनि दर्शनीय स्थलानि सन्ति, किम दर्शनीय स्थलम द्रष्टुम इच्छसि। बस्तर में तो बहुत से देखने योग्य स्थल हैं। जैसे आप गए होंगे वहाँ, तो आप देखे हैं या रहते हैं वहाँ, आप देखते हैं चित्रकूट आप देखते हैं, कांगेर घाटी आप देखते हैं, तीरथगढ़ जलप्रपात देखते हैं। तो ऐसे बहुत से दर्शनीय स्थल हैं। तो इन दर्शनीय स्थलों में से कौन से दर्शनीय स्थल तुम देखने की इच्छा रखते हो, ऐसा सरोवर ने पूछा। तब विभव कहता है, अहम तीरथगढ़ द्रष्टुम इच्छामि, मैं तीरथगढ़ जलप्रपात है उसको देखने की इच्छा रखता हूँ, इसलिए मैं बस्तर जा रहा हूँ। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से दो मित्र आपस में एक अपना परिचय देते हुए फिर किसी दर्शनीय स्थल को जाने के विषय में बात करते हैं संस्कृत में। तो इस तरह से संस्कृत में वार्तालाप दो मित्रों के बीच में किस तरह होता है, इसका एक सुंदर नमूना आपने देखा। इसी तरह से आप भी अपने मित्रों के साथ किसी भी विषय पर वार्तालाप करने में समर्थ हो सकते हैं। बस थोड़ा सा अभ्यास करने की आवश्यकता है। प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा दो मित्र आपस में बात कर रहे थे। अब यदि हम अपनी कक्षा में आते हैं तो कक्षा में किस तरह से बच्चे आपस में बातचीत करते हैं, उसका एक सुंदर नमूना यहाँ इस पाठ में दिया गया है, वार्तालाप पाठ में दिया गया है। आइए हम इस संभाषण को, इस वार्तालाप को सुनते हैं जो कक्षा में छात्रों के बीच हो रहा है। कक्षायां छात्राणां संभाषणम। कक्षायां छात्राणां संभाषणम। नदीं भवान् किं करोति?
अहं संस्कृतं पठामि।
श्वः सायंकाले भवान् कुत्र मिलिष्यति?
श्वः सायङ्काले अहं स्वगृहे मिलिष्यामि।
नदीं भवान् सत्यं वदति किम्? भवान् जशपुरं गमिष्यति, परश्वः आगमिष्यति।
अहं तु विस्मृतवान्।
किसन् अद्य मम गृहम् आगच्छतु, सम्यक् पठिष्यावः।
भवन्तः मम गृहम् आगच्छन्तु, सर्वे मिलित्वा क्रीडिष्यामः।
प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा कक्षायाम छात्राणाम संभाषणम, किस तरह से कक्षा में विभिन्न छात्र जो है आपस में बात करते हैं। क्या आप इसका अर्थ समझ पाए? जी बिल्कुल, फिर भी मैं एक बार आपको ये बताने का प्रयास करता हूँ। तो आपने देखा कि चार मित्र हैं, वसीम, नदीम, नीरज और किशन। ये चारों आपस में बात करते हैं। तो सबसे पहले बातचीत की शुरुआत या वार्तालाप का प्रारंभ जो है वसीम ने किया। वसीम जो है अपने मित्र से पूछता है, क्या कहता है? नदीम, भवान किम करोति, आप क्या कर रहे हैं? तो जिस समय उनसे बात की जा रही थी, कक्षा की बात है, तो सामान्य रूप से होता क्या है कि जब कभी अवकाश होता है या रिक्त समय होता है, उस समय कुछ बच्चे कुछ ना कुछ करते रहते हैं, लेकिन हाँ कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो अध्ययन में लगे रहते हैं। तो नदीम भी उस समय अध्ययन में लगा हुआ था। तो नदीम कहता है, अहम संस्कृतम पठामि, मैं इस समय संस्कृत पढ़ रहा हूँ। इस तरह से उन्होंने उत्तर दिया। और फिर वसीम ने कहा, ठीक है, अभी तो अवकाश है, उस समय भी तुम पढ़ रहे हो, तब स्वः सायं काले भवान कुत्र मिलिष्यति, आप शाम के समय कहाँ मिलेंगे? मित्रों में सामान्य रूप से बात होती है कि हाँ, विद्यालय के पश्चात वे आपस में मिलते हैं, खेलते हैं या कहीं मनोरंजन के लिए जाते हैं। तो इस तरह से वसीम ने नदीम से पूछा कि आज शाम को तुम कहाँ मिलोगे? अब नदीम कहता है, वसीम ने नदीम से पूछा, स्वः सायं काले भवान कुत्र मिलिष्यति, तुम कल शाम को कहाँ मिलोगे? तो उसके प्रश्न को सुनकर नदीम जो है कहता है कि स्वः सायं काले अहम स्वगृहे मिलिष्यामि, कल शाम को मैं अपने घर पर ही रहूंगा, इसलिए मैं घर में ही मिलूंगा, कहीं दूसरे स्थान पर जाने का मेरा कोई कार्यक्रम नहीं है। ऐसा नदीम जो है वसीम को बताता है। फिर वसीम जो है नदीम से कहता है, नदीम भवान सत्यम वदति किम, क्या तुम सच बोल रहे हो, कुछ भूल तो नहीं रहे हो? क्यों? भवान जसपुरम गमिष्यति परस्वः आगमिष्यति, अरे तुम तो कल जसपुर जा रहे हो और परसों वापस आ रहे हो, ये तुमने मुझको पहले बताया था, ऐसा वसीम कहता है। तब नदीम कहता है, ओहो अहम तो विस्मृतवान, मैं तो बिल्कुल भूल ही गया था, आप सच, तुमने मुझे याद दिलाया, स्मरण कराया। नीरज कहता है, किशन अद्य मम गृहम आगच्छतु सम्यक पठिष्यावः, आज तुम मेरे घर आ जाओ, सम्यक पठिष्यावः, हम दोनों मिलकर भली भांति पढ़ेंगे, अच्छी तरह से पढ़ेंगे। ये इस तरह से नीरज कहता है। आप देख रहे हैं यहाँ पर क्रियापद जो प्रयुक्त हुआ है पठिष्यावः, ये पठिष्यावः शब्द जो है ये द्विवचन का है। आ, उत्तम पुरुष द्विवचन, पठ धातु लिट लकार भविष्यतकाल और उत्तम पुरुष द्विवचन का ये रूप है, अर्थात दो लोगों के लिए यहाँ प्रयोग किया गया है। आप जानते हैं पठ धातु का रूप उत्तम पुरुष में पठिष्यामि पठिष्यावः पठिष्यामः, तो यहाँ पर प्रयोग किया गया है पठिष्यावः। इसका तात्पर्य हुआ हम दोनों पढ़ेंगे। कहाँ पढ़ेंगे, किस कहाँ पढ़ने की बात हुई? कहते हैं कि मेरे घर में आ जाओ, वहां हम पढ़ेंगे, ऐसा नीरज ने कहा। अब नीरज के द्वारा इस तरह के प्रस्ताव दिए जाने पर किशन क्या कहता है? किशन कहता है भवन्तः मम गृहम् आगच्छन्तु सर्वे मिलित्वा क्रीडिष्यामः। आप सब मेरे घर आ जाओ और हम सब मिलकर खेलेंगे, क्योंकि खेल जो है जीवन का अहम हिस्सा है। केवल पढ़ना पढ़ना ही नहीं है। जब हम बात करते हैं सर्वांगीण विकास की, तो सर्वांगीण विकास के अंतर्गत केवल पढ़ना नहीं होता है। पढ़ने के अलावा खेल कूद, व्यायाम, योग, आहार विहार, ये सारी चीज़ें उसके अंतर्गत समाहित होती हैं। इसलिए किशन कहता है कि भवन्तः मम गृहम आगच्छन्तु, आप सब मेरे घर आ जाओ और सर्वे मिलित्वा क्रीडिष्यामः, हम सब मिलकर खेलेंगे। तो इस तरह से विभिन्न मित्र जो हैं कक्षा में बातचीत कर रहे हैं। किस समय? जब कक्षा में अवकाश रहता है, रिक्त कालखंड होता है, उस समय ये मित्र आपस में बातचीत इस तरह से करते हैं। आप भी बातचीत करते हैं ना? हाँ, निश्चित रूप से। तो इस वार्तालाप के माध्यम से आपने देखा कि कैसे मित्र आपस में बात करते हैं और निश्चित रूप से आप भी इस तरह से मित्रों के साथ वार्तालाप करने में समर्थ होंगे। तो चलिए अब हम अगले संवाद की ओर आगे बढ़ते हैं और अगला संवाद अंश है गुरु शिष्ययोः संवादः। गुरु और शिष्य के बीच किस तरह का संवाद होता है, आइए सबसे पहले हम गुरु और शिष्य के बीच संवाद को, अर्थात संवाद मतलब वार्तालाप को सुनते हैं। तो प्रस्तुत है आपके सामने गुरु शिष्ययोः संवादः। गुरु शिष्ययोः संवादः। भवतः किं नाम अस्ति?
महोदय, मम नाम सञ्जीवः अस्ति।
भवान् कुतः आगच्छति?
अहं रायपुरनगरात् आगच्छामि।
भवतः पितुः किं नाम अस्ति?
महोदय, मम पितुः नाम महेन्द्रः अस्ति।
त्वं कस्यां कक्षायां पठसि?
अहं दशम्यां कक्षायां पठामि।
प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा गुरु और शिष्य किस तरह संवाद कर रहे हैं। होता क्या है कि जब हम विद्यालय में होते हैं, एक शिक्षक के रूप में होते हैं या छात्र के रूप में होते हैं, तो सभी छात्र जो है अपने शिक्षकों को तो पहचानते हैं, नाम से भी जानते हैं, लेकिन शिक्षक सभी छात्रों को नाम से जाने ये प्रायः संभव नहीं होता है। हाँ, वे शिक्षक अच्छे माने जाते हैं जो बच्चों के नाम जानते हैं। तो यहाँ जो गुरु है वे एक शिष्य को मार्ग में कहीं देखते हैं लेकिन उनका नाम नहीं जान पाते हैं। फिर वे उनसे जानने की इच्छा रखते हैं, जिज्ञासा करते हैं। तो किस तरह से इस माध्यम से दोनों के बीच, गुरु और शिष्य के बीच में एक सार्थक संवाद होता है, वार्तालाप होता है, यह अंश अभी आप लोगों ने देखा और इसमें क्या बातें की गई ये आप निश्चित रूप से समझ पाए होंगे। फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि गुरु जो है उस शिष्य को देखकर कहते हैं, कहते हैं क्या कहते हैं? भवतः किम नाम अस्ति, आपका क्या नाम है? हमारे विद्यालय का हुई तो मैं पहचानता हूँ, जानता हूँ, लेकिन आपका नाम क्या है? तब शिष्य जो है उनको उत्तर देते हुए कहते हैं, महोदय मम नाम संजीवः अस्ति, मेरा नाम संजीव है। तो शिष्य के द्वारा इस तरह से कहे जाने पर गुरु उनसे पुनः प्रश्न करते हैं और कहते हैं, भवान कुतः आगच्छति, आप कहाँ से आ रहे हो? तो गुरु के द्वारा इस तरह से पूछे जाने पर शिष्य जो है उनको उत्तर देते हुए कहते हैं, अहम रायपुर नगरात आगच्छामि, मैं रायपुर नगर से आ रहा हूँ। किसी कार्य से मैं रायपुर नगर, आप जानते हैं छत्तीसगढ़ की राजधानी है, तो किसी कार्य से मैं छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर गया था, वहां से आ रहा हूं, ऐसा शिष्य ने अपने गुरु को उत्तर देते हुए कहा। फिर गुरु जो है उनसे पूछते हैं, भवतः पितुः किम नाम अस्ति, अच्छा तुम्हारे पिताजी का क्या नाम है? संभवतः गुरु जो है उनके पिताजी को जानते हों या जान सकते हैं, इसलिए वे उनके पिता का नाम जानना चाहते हैं। गुरु के इस प्रश्न को सुनकर शिष्य जो है उत्तर देते हुए कहते हैं, महोदय मम पितुः नाम महेंद्रः अस्ति, मेरे पिता का नाम महेंद्र है। शिष्य के द्वारा ऐसा उत्तर दिए जाने पर गुरु जो है कहते हैं, त्वं कस्याम कक्षायाम पठसि, तुम किस कक्षा में पढ़ते हो?
अभी मैंने कहा कि शिष्य जो है गुरु को तो पहचानते हैं, नाम से जानते हैं, लेकिन गुरु जो है सभी शिष्यों को नाम से जाने ये आवश्यक नहीं होता है। और साथ ही कौन सी कक्षा में कौन सा बच्चा है ये भी चूँकि छात्रों की संख्या बहुत अधिक होती है, इसलिए प्रायः सभी शिक्षकों के लिए, सभी गुरु के लिए यह जानना संभव प्रतीत नहीं होता है। हाँ, तो गुरु जो है शिष्य से कहते हैं, त्वं कस्याम कक्षायाम पठसि, तुम किस कक्षा में पढ़ते हो। तो गुरु के द्वारा यह प्रश्न किए जाने पर शिष्य गुरु को उत्तर देते हुए कहते हैं, अहम दशम्याम कक्षायाम पठामि, मैं दसवीं कक्षा में पढ़ता हूँ। तो इस तरह से गुरु और शिष्य के मध्य एक सार्थक संवाद होता है। केवल गुरु और शिष्य का संवाद जो है विद्यालय परिसर में हो आवश्यक नहीं है। गुरु और शिष्य कहीं पर भी मिल सकते हैं, कहीं पर भी उनमें बातचीत हो सकती है। केवल गुरु और शिष्य ही नहीं, किसी के मध्य किसी के साथ हमें बातचीत करना हो तो किस तरह से बातचीत किया जा सकता है, या किसी अजनबी से भी हम बात करें तो किस तरह से बात कर सकते हैं, ये इसका एक सुंदर नमूना यहाँ गुरु शिष्य संवाद के रूप में हमने देखा। तो निश्चित रूप से आप भी इस तरह से अपने गुरु से या किसी अपरिचित व्यक्ति से भी संस्कृत में वार्तालाप करने में समर्थ हो पाएंगे। ये हमारे इस अंश का उद्देश्य रहा है। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं परीक्षाओं में विभिन्न तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे अभी आपने एक वाक्य देखा, अहम दशम्याम कक्षायाम पठामि। कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है, इस वाक्य का कर्ता पद क्या है। अब कर्ता पद की पहचान कैसे करेंगे? तो देखिए, किसी भी वाक्य में कर्ता और क्रिया का होना आवश्यक होता है। संस्कृत में कर्ता के अनुसार क्रिया का रूप होता है, यह भी आप जानते हैं। क्रिया आप इस वाक्य में आप देख रहे हैं पठामि, यह क्रिया है, और अहम जो है ये क्या है, ये कर्ता पद है। क्रिया का रूप जो है वो कर्ता पद के अनुसार सुनिश्चित होता है। कर्ता अहम अर्थात उत्तम पुरुष एक वचन का है, इसलिए क्रिया भी उत्तम पुरुष एक वचन का होगा। क्योंकि बात जो है वर्तमान काल में की जा रही है, इसलिए वर्तमान काल अर्थात लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन क्रिया का रूप यहाँ प्रयुक्त हुआ है पठामि। क्यों? क्योंकि कर्ता पद है अहम, इसलिए। तो प्यारे बच्चों, ये आपने देखा गुरु शिष्य संवाद। और अब इसके आगे हम देखते हैं उद्याने वार्तालापः।
अभी गुरु शिष्य संवाद में आपने देखा कि गुरु और शिष्य में आपस में संवाद हो रहा है, लेकिन उद्यान में अर्थात किसी भी स्थान पर वार्तालाप जैसे होता है, किस तरह से वार्तालाप होता है या किया जा सकता है, तो ऐसा ही एक नमूना उद्याने वार्तालाप के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। तो आइए हम सबसे पहले उद्यान में बातचीत सुनते हैं उद्याने वार्तालापः के अंतर्गत। उद्याने वार्तालापः। रणवीर, भवान् कुत्र गच्छति?
अहम् उद्यानं प्रति गच्छामि।
किमर्थम्?
भ्रमणार्थम्।
प्रातः काले भ्रमणं मह्यम् अपि रोचते।
तर्हि भवान् चलतु।
बाढम्, अहमपि चलामि। प्यारे बच्चों, अभी आपने सुना उद्याने वार्तालापः अर्थात उद्यान के विषय में बातचीत। दो मित्र हैं, रणधीर और रणवीर। ये दोनों रणधीर जो है देखता है, क्या देखता है कि रणवीर कहीं जा रहा है, तो वो उससे पूछता है और इस तरह से उन दोनों में एक सार्थक वार्तालाप होती है। तो ये वार्तालाप उद्यान के विषय में होता है, क्योंकि जिस समय रणधीर के द्वारा रणवीर को पूछा गया वो उस समय उद्यान भ्रमण के लिए जा रहा था। आप भी भ्रमण के लिए जाते हैं ना? हाँ बिल्कुल। सुबह सुबह का जो समय होता है ये भ्रमण के लिए या कहें कि हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। तो निश्चित रूप से आप सब भी सुबह जल्दी उठा करें और भ्रमण किया करें। उस समय क्योंकि कहा गया है सुबह की हवा लाख रुपये की दवा। तो प्यारे बच्चों, यहाँ हम देखते हैं उद्यान के विषय में वार्तालाप जो रणधीर और रणवीर के मध्य हो रहा है। तो रणधीर जो है रणवीर से कहता है, रणवीर भवान कुत्र गच्छति, अर्थात रणवीर आप कहाँ जा रहे हो? तो उसके द्वारा, रणधीर के द्वारा इस तरह के प्रश्न पूछे जाने पर उसका मित्र तत्काल उसी समय उत्तर देते हुए कहते हैं, अहम उद्यानम प्रति गच्छामि, मैं उद्यान की ओर जा रहा हूं। रणधीर कहता है, किमर्थम, किस लिए, किस लिए वहां जा रहे हो? तब रणवीर कहता है, भ्रमणार्थम, मैं भ्रमण के लिए जा रहा हूं, टहलने के लिए जा रहा हूं, उद्यान घूमने के लिए जा रहा हूं। क्योंकि उद्यान में टहलना, विभिन्न पेड़ पौधों को देखना, फूलों को देखना, ये बड़ा सुंदर होता है और वहाँ की हवा जो होती है वो अच्छी होती है, इसलिए मैं सुबह सुबह उद्यान भ्रमण के लिए जा रहा हूँ। ऐसा रणवीर जो है अपने मित्र रणवीर को उत्तर देते हुए कहते हैं। अब रणवीर के द्वारा इस तरह से किए जा, कहे जाने पर रणधीर कहता है, प्रातः काले भ्रमणम मह्यम अपि रोचते। सुबह सुबह घूमना, भ्रमण करना मुझको भी अच्छा लगता है। तो रणवीर उनको कहता है, तरही भवान चला तू तो आप भी चलिए। भाई अकेले तो वहाँ जा ही रहा हूँ, आप भी साथ में चले तो दोनों मित्र बढ़िया वहाँ भ्रमण करेंगे। तो उसके द्वारा ऐसा प्रस्ताव दिए जाने पर रणधीर कहता है बाढ़म अच्छा अहम अपि चलामी, मैं भी चलता हूँ। तो इस तरह से दोनों मित्र जो है भ्रमण के लिए जाते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ आप देख रहे हैं भवान कुत्र गच्छति। यह जो वाक्य है इसमें आ, आपको विभिन्न परीक्षाओं में अलग-अलग तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे यह एक वाक्य दे दिया जाएगा, रणवीर भवान कुत्र गच्छति। इस वाक्य में अव्यय पद चुनकर लिखिए। तब अव्यय किसको कहेंगे आप? अव्यय की परिभाषा आप जानते हैं। अव्यय वे पद होते हैं जिनका किसी भी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होता है, जिसमें व्यय नहीं होता है। यद व्ययम न भवति तद अव्ययम, अर्थात जिसका कहीं कोई व्यय नहीं होता है वे पद जो है अव्यय कहलाते हैं। तो ये वाक्य आप जो देख रहे हैं, तो जैसे रणवीर कहते हैं, तो ये क्या है? ये एक संज्ञा पद है और संज्ञा पद जो है परिवर्तनीय होते हैं। इसी तरह से जैसे भवान कहते हैं, भवान क्या है? ये सर्वनाम पद है। भवत इसका मूल शब्द है, भवत का तीनों लिंगों में रूप चलता है। तो यहाँ पर चूंकि रणवीर के लिए आया है तो ये क्या हुआ? ये पुल्लिंग हुआ, इसलिए भवान का प्रयोग किया गया। भवत नपुंसकलिंग में रूप, भवान पुल्लिंग में रूप और भवती यह स्त्रीलिंग में रूप होता है। और जैसे ये शब्द का रूप है इसलिए इसके रूप भी चलते हैं प्रथमा से लेकर सप्तमी पर्यंत। तो यहाँ ये जो भवान पद आया है ये प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप है। हाँ, लेकिन प्रश्न क्या किया गया? प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है कि रणवीर भवान कुत्र गच्छति, इस वाक्य में अव्यय पद चुन कर लिखिए। तो अव्यय पद किसको कहेंगे? अच्छा, अब दो शब्दों की हमने चर्चा कर ली। अब चौथा शब्द हम देखते हैं गच्छति। गच्छति जो है तीतः अंति, ये जो प्रत्यय होते हैं ये जिन धातुओं में लगे होते हैं वे क्रियापद होते हैं। तो गम जो है यहाँ पर क्रिया है, गम का रूप बनता है गच्छ और गच्छ में फिर ती प्रत्यय जुड़ा हुआ है, तो इस तरह से रूप बना है गच्छति। गच्छति गच्छता गच्छन्ति, आप जानते हैं इसके रूप धातु रूप जिसको कहते हैं। तो इसका भी रूप कैसा है? वो परिवर्तनशील है। अब बच गया एक शब्द कुत्र।
कुत्र जो है क्या है? ये स्थानवाचक अव्यय पद है। तो यहाँ पर इस वाक्य में यदि आपको अव्यय पद या अव्यय शब्द चुनकर लिखने के लिए कहा जाए तो आप निश्चित रूप से कुत्र का चयन करेंगे। क्यों? क्योंकि कुत्र जो है स्थानवाचक अव्यय है। तो प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा उद्याने वार्तालापः किस तरह से एक विषय उद्यान को लेकर के दो मित्रों में आपस में वार्तालाप होता है और दोनों जो हैं फिर बातचीत करते हुए उद्यान के लिए भ्रमण कर, करने के लिए प्रस्थान करते हैं।